हेलो काईज वेलकम टू वेटनरी क्लास यूट्यूब चैनल तो गाईज आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो डॉग होता है उनका आप अपने घर में रहके किस तरह से टेंपरेचर चेक कर सकते हैं थर्मामेटर के द्वारा तो इस वीडियो में आपको पूर को अगर फीवर है तो वो विल्कुल सुस्त होगा ठीक है किसी एक स्थान पर बैठ चाएगा ठीक है और खाना वगारा नहीं खाएगा और मुवमेंट काफी कम करेगा ऐसे बहुत सारे लक्षन जो है अपने डॉग में देख सकते हैं ठीक है तो गाईज फीवर को चैक करने तो आई जानते हैं किस तरह से जो है डॉग के टेमपरेचर को चेक किया जाता है विडियो फ़संद आती है तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें तो चलिए शूरू करते हैं लेने के लिए आप चाहे मर्कृ वाला थर्ममेटर यूज़ करें या अगिय Hotel रामधिया मैं में की में ज़विखती सब्सक्राइब कर और चैनल जब हम लेते हैं यहां कर एड़ी करें यहां वह इसको काल मेरे रेक्टम, ए में यहां पर दाल सियदकम कर देए ठीक है और जो वाल होती है अंदर रेक्टम की वहां पर ये टच होना चाहिए ठीक है है और वहांसे फिर हम एक मिनट के बाद टॉक का जितना भी टैम्परेचर होगा तो वह आ जाएगा ठीक है तो अगर हम बात करें डॉक के नॉर्मल बॉडी टेंपरेचर की नॉर्मल बॉडी टेंपरेचर कितना होता है डॉक का तो डॉक का टेंपरेचर हम सेल्सियस में या फिर फार्ने हाइट दोन तरह से थर्मामेटर के द्वरा ले सकते हैं जो की पारेवाला थर्मामेटर होता है तो अगर हम बात करें फार्ने बॉडी टेंपरेचर 38.3 से लेकर 49.2 डिग्री सेल्सियस तक होता है ठीक है तो गाइस अगर इस से थोड़ा ऊपर नीचे आपके डॉग का बॉडी टेंपरेचर होगा तो फिर दिक्त कर सकता है जैसे कि अगर 104 डिग्री फारन हाइट अगर डॉग का टेंपरेचर है ठीक है या 37 डिग्री सेल्सियस आपके डॉग का टेंपरेचर है तो अपने नजदीक के पसूची की सक से अपने डॉग को जरूर दिखाएं